हेलो प्लेंड आज हम दिसकास करेंगो Zodiac sign कैंहोता है और यह जो 13th sign की बात हो रही है यह फोर्टींथ रही है इसका क्या सिद्टिक से है तो पहली बात पैली बात तो यह है कि हमारा Zodiac sign हमारा से सिस्टेम होई है तो Sun हमारा Center में है और यहां से 8 degree North और 8 degree South जितने भी planet हैं और जितने भी komets हैं अस्टरोइट से सब यह 8 degree North और 8 degree South में आते हैं यह कहां से पता चला टेलिस्कॉप से पता चला है यह तो यह देखवा यह जो बैल्ट है यह इस तरीक से यह 8 degree इधर जाएगी और यह 8 degree यह सारे प्लाइट इसी के अंदर होंगे यह ठीक है यह मर्करी यह वीनस अर्थ मार्स वीटर सैटन फिर अपका यूरैनस नेप्चिन अब यह 30-30 degree के हमने इसमें जोडेक साइन डिवाइट कर दी है यह 30-30-30-30 यह हम जो देखते हैं अपने 12 जो होते हैं हमारे यह 30 degree का एक हाउस होता है theoretically हो सकता है कि 29 degree कुछ मिनट कुछ सेकेंड हो बट theoretically यह 30 degree का होता है ठीक है तो यह इस तरीके से हमारे 12 साइन होते हैं औ अब जैसे आपके 10F होता है इस गसी क्यों होती है इस तरीक यो यह हुझा होती है तो हैलिए यहां जब सतीक हो पतीता है तो इसको इस तो करेंद केखार यह इसका यह cancer का है इस तरीक से दिखाई देता है लिवर का कोई special shape नहीं है तो यह shape भी जो है मैं observe होती है तो यह जो 30 यह 13 और 14 यह जो है 30 sign इसका concept को नए concept नहीं है ठीक है यह बहुत प्राणा concept है लेकिन prediction में इसको use नहीं है यह love symmetry को follow नहीं करता क्योंकि आप 360 को divide करोगे 12 से तो एक love symmetry i30 equal parts में divide हो जाएगा अब 360 upon 14 यह 360 upon 13 यह कभी symmetrical नहीं हो सकता ठीक है तो love symmetry को follow नहीं करता prediction को use नहीं है इसका इंडियन astrology चलती रहेगी prediction होती रहेगी रिजल्ट साते रहेंगे astrology काम करती है और मुझे फूरी में रापर समय में आ गया होगा कि किस तरीक से यह दोड़ेक साइन बने कैसे इंगी shape बनी कैसे इनका division हुआ और यह degree north यह degree south तो यह 13th 14th sign यह significant नहीं है prediction में Thank you